हेलो स्टुडेंट्स गुरु निति में हाज एक बार फिर अपने मेटलिजी को लेकर के आपके सामने हैं मैं दयाल चोधरी टीम सेल्सी और मेरे साथ हैं डीराज सर पहले हम दोनों लेक्टर आपके सामने लेकर आ चुके हैं अल्रडी कोडिनेशन पार्ट सेकेंड बिल्कुल आज भी वही अपने कोसिस की है कि स्लेक्टिव कियोसन अपने मेटलिजी से लिए है जिसमें पूरा एंटायर चेप्टर आपका उसमें तबर हो रहे है आपको पहला क्योसन देखिया साम आप रोस्टिंग प्रोसेश इस अप्लाइट तो विच आप दा फॉलोविंग और इंड किया निम्ड में कि सैसे के लिए प्रिप्ट करते है तो बर्जन एक तो बर्जन होता है और एक होता आपका के लिए तो इसको आपके पास जो भी और है किंसंट्रेटड और के लिए आता है तो इसको do to ki प्रजिंस में हीट देंगे और यहां पे तो कंसंट्रेटड और होता है उसको अपन नॉर्मली कर दो कर लो यह फैले से फो सझे और है उनके लिए उनके लिए तो आप कायए उप्सिजन नहीं हो तो वह आगया आपका सलफाइड हो तो यह महली आपके सलफाइड और के लिए काम में लिए जाती है दोनों का ही रेजल्ट एक ही होगा दोनों में आपका मैटल ऑक्साइट बनने वाला है वो लिटाइल इंपॉरिटी है वो आपकी यहां से निकलने वाल दोनों में ही हाई टैंप्रेचर पे हीट किया जाता है लेकिन मेल्टिंग पोईट से कम और इंडायरटल नहीं की बात करना है जैसे मैं अगर हीट यहां दे रहे हो तो यहां से जो होट-aire आएर आए गी उसकी हेल्प से इसको गरब करेंगे ताकि एमेंट ना हो इसीसी का बिल्कुल इसके लिए आप लोस्तिक कामें ले सकते हैं आइरन पाराइट होगी MBS2 इसके लिए भी आप कामें ले सकते हैं जिसको मुर्खो का सोना भी आप सोना कारता है CO2S है यह आगया कोपर ग्लांस है इसका एक नाम और होता है चालको साइट तो आप इसका एक कोमन नेम और होता है चालको साइट भी इसको कर रहता है तो यह भी आपका सल्फाइडोर हो गया तो सल्फाइडोर के लिए आपका कोण साथ है बिल्कुल आपको अब इसमें क्यों होता है जनली सर यह मेडिकल में क्यों होता है कर दो इसमें अपने जो फ्लोचार्ट बना के इनको आपको इसके को जाए बिल्कुल यह लेंडिंग पॉर्स नहीं को इसको याद रखना पड़ेगा और की लिस्ट बना लो एक कार्गोनेट और एक तरफ कर लो सलफेट और एक तरफ कर लो सलफाइट तरीके से यह चीजी आ को याद होता है और इसमें आपने जांगरते हैं कि इस यह यह लूमिन क्या होता है दिलकुल है यह ज्या रखना है थर्माइट जो होता है रिडिएक्शन उसमें रिडिजिन एजिंट हमेशा आपका कौन होता है एलिए पहले सीज़ तो यह दूसरा इस वज़े से आपका यह F2O3 है इसकी अलुमिनियम से रियक्शन करवा दी जाएगी तो आपका क्या हो जाएगा लेक्सरा करने के लिए पहले तेमप्रेचर चीह होता है तो यहां पर जाएगी तो आपको यहां पर साथ लेके चलना है पहले स्टार्टिंग में तो आपने को टेमप्रेचर चाहिएगा बाद में इसमें कफी एक्जोथर्मिक प्रोसेज होता है वही चीज जैसे आप दो नुक्लियस को एड़ करते हो फ्यूजिन उनमें करवाते हो तो इनिशियली उसको ही तो बहुत ज्यादा टेमप्रेचर चा और इसमें कई जग है इसका रेशो भी पूछ लेते है यह त्री इस तूवन बेश्यों होता है यह ज़रली यह क्यों से पूछत है गए तो रेशियो के साथ ही पूछ त्री आपका तीन पार्ट होगा और यह अलुमिनियम आपका पार्ट नेक्स से लिसंग आपको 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 आपके पास और वहां से आपको मेटल ओक्साइड अब मेटल ओक्साइड का फिर आपको रिडक्शन करवाना रही वहां से इंप्यूर मेटल विलने हो लिए उसके लिए अपन इस मांटिंग काम में लेते हैं और यहां पर क्या होता है कि जो नौन वोलिटायल इंप्यूरिटT थी है वह नहीं निकलपा दी है तो ऐस वे प्लेइड च Noise मिलाए जाते है और वहां से जो और आता है उसको चार्ज और कर जकता है तो एक हाँगया जार्ज और चार्ज और बोल्दो या पॉर्ड और क्योंकि जब केल्सिनेशन या रोश्टिंग होता है तो उसमें पूर्य में पॉर्स बन जाते हैं जिससे उसका एक्टिविटी या रिक्टिविटी उसकी बढ़ जाती है तो charge और flux और साथ में कोग काम में लिया दोता है क्लियर कई बार इनका ratio भी पूछ लेता है लेकिन वो और के हिसाब से होता है कौण सा और होता है उसके हिसाब से इनका ratio लेकर चलेगे क्लियर flux क्या होते है flux आपके impurity के साथ मिलेगे जो non-feasible impurity है ठीक है तो यहां से impurity और flux आपके मिलके के बना लेंगे और यह feasible होता है इसकी density भी कम होती है तो जब भी आप ऐस melting करोगे ना तो यह slag उपरा जाएगा तैयर के इसके दो फायते है पहला तैयर करके उपरा गया तो उनसे अलग हो गया दूसरा पूरी surface को cover कर लेगा तो जो metal ने already reduce हो चुकी है वो दुबारा से air के contact में आगे oxidizing नहीं हो पाएगी तो ऐसे यह slag अपने लिए metal को बचा लेगा और लेरा जी भी oxidized नहीं हो जाएगी नहीं तो जहां आपन थे और यह आपका reduction के तोर पर काम में आता है एक चीज़ का द्यान रखड़ा अगर इस से temperature हाई हो जाता है तो नो सो तेहसी से कम temperature पर कारबन अच्छा रिडिजिंग एजेंट है यह अपन थोड़ी बात करेंगे तब समझा देंगे आपको किलियर तो यहां पर आपका यह ऐसमेल्टिक की बात थी कुछ इसके बारे में अपने इंट्रिडूस भी आ गया गया यह फ्लक्स दिखाई टैक क्यों होता है यह सर ने बात करे लिए तो आपको बता देते एक होते हैं इसकी नेचर कैसी होती है एक आगे बेसिक फ्लक्स तो अब यह बेसिक नेचर का यह फ्लक्स किसी में मालोस ही लिखाई कि इंप्यूर्टी है तो उसको अठाने के लिए यह मिला तो यह कोई फिक्स नहीं है कि एक की इंप्यूर्टी दूसरे के फ्लक्स का काम है कर सकती है एक होते है न्यूट्रल फ्लक्स जैसे होल एहाट प्रोसेस होता है बड़ा तो एलूमिना के मैल्टिंग पोइट को कम ख इसे न्यूट्पिस को इस प्रकार से रेंज किया जाता है उसका उपरका तो कम होता है और जैसे-जैसे आप नीचे जाओगे तो और तो नamtो करने वाली आपकी कार्वन ओक्साइड और जहां टेंपरेटर हाई हो चुका है वहां का काम करने वाली अपने कार्वन क्यों सब्सक्राइब जी सर यह काकर अच्छे क्योशंस होते हैं इस ट्रैफ के मतलब आपको जिसमें सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस होना उसको मैच कर दो यहां पर आपको मैचिंग मैचिंग ही खेलना है तो ऐसे अपसे ज़्यादा कंफिडेंट वा चीज पहले मैच कर लो इतने में आपको आ गोलेचे देटिया टैसे का एससे या में लिए प्रोटेश्णर चेक्सिंद के लिए इसके अंदर करो सुलफारेब स्पाम हिए लियागाना प्रील्यित – फ्लोटिंग लिया जाता है कि यहां से बेदी हो रहा है सिर्फ होगा इपिया जायेगा अभी आपको अलेक्रोलाइटिक डिएक्सम के लिए बात कर रहा था हो लेहां प्रोसेस जहां से है ऐलूम्या से ऐलुमिनियम तो उसमें क्या किया जता है एक आपकी बातबर लाते है और जोन रिखाइब के लिए लिए अल्तर में यहां से सबसे जढ़ा प्यॉर उंट्रा wow इसे तो आपका केस से अपना अंसर हो जाएगा से केड़ आप इसमें आगे बात करेंगे यह भी ठोड़ी बात करेंगे जो हम रिफाइडिंगी आएकर सब्सक्राइब सोगस्भण एक हिया टीर कायि है यहां से कौने पहले नियुन की अगिए के तो के लिग होता है आपने का सब्सक्राइब कि जैसे मालों जो जाग होते ना वो तो हलके उती उपर आ जाते हैं और जो भी हैवी पार्टिकल्स होते वो नीचे मेड़े जाते हैं तो इसमें हमारे पास एक पुछाए डॉर में चाहें इंती होता है तो आपने का मैटल के शॉल्यूं अर्व की डागा केनक Plot अपने के अब आपका टोटल वेट कितना हो गया तो आपकी क्या है मेटल तो अपने आप कंसंट्रेशन बढ़ती है जिनमें मेटल की कंसंट्रेशन बढ़ती है ऐसे बढ़ती है कि इसमें चार ट्रम्स होती है पहला प्रोसेस तो होता है यह सलफाइड और के लिए काम में आता है लेकिन एक चीज़ का याद रखना जब बात चलीगी तो अर्जेंटाइट जो होता है उसके लिए यह मैथड यूज नहीं करते हैं इसके लिए कलोरिनेटिंग यूज करते हैं मतलब कि एनसी रियक्शन करवाके एजी सील मनाया जाते हैं यह मैथड से अच्छे रिजट इसके नहीं आपाते हैं तो आप अर्जेंटाइट सल्पाइड हो रहे लेकिन इसके लिए कभी भी आप नहीं करना है आगे अपन चले दूसरे चीज़ अब यह किस पर मेस है तो मतलब कि जो मैटल होती है वह तो आपकी वीगती है जो में फैगेगा वह आपका फंप बनाएगा पनीसे तो एक कंटेनर में तो यहां से फ्रोट बनना सुरू होंगे अब फ्रोट बन गए अब उनको इस्टिवलाइज भी करना है तो इसमें बनता कैसे एजैसे मेटल है तो आपको पता है जो पार्ट है और यह फोर यहां पर और बार की तरफ आपका वह पोलर है तो ऐसे एक missile formation हो गया है, अब आपको यह द्यार कर देंगा है, यह एक इस पेरिकल होता है, एक गोला होता है, अब यह बंतो हो गए, क्लियर क्लियर stabilizer मिला दिये थाकि यह missile stable हो जाएग, फिर आपके क्या क्या जाता है, floating agent जैसे sodium ethyl तो वो तो जहाग को आपके इस्ताई कर देंगे अब फ्लोटिंग एजेंट प्लोटिंग एजेंट आके इससे जुड़ेगा और इसको तहरा के उपर लेगा और जहाग को अलग कर लेगे तो तो किस पर डिपेंट किया वेटेंग ने तरब है क्योंकि यह ओयल में भीग राता इसलिए फोट बढ़ा पाया क्यों सब्सक्राइब मतलब कि आपको पता है जिसकी डेंसिटी ज्यादा होगी जो हेवी होगा उस पर ग्रेविटिशन फोट ज्यादा लगेगा तो अपने को स सबसे सिंपल मेथड है आपको क्या करना है जिनमें इंप्वर्टी और मेटल दोनों की इंप्वर्टी पर बहुत ज्यादा डिप्रेंस है तो उनको वाटर के अंदर सोलिशन बढ़ा लो अच्छे से गोल लो उसके बाद में क्या करना है एक डलान वाली सर्पेस लेलो उस पर इसको सिंपल से यूँ कर सकते हो इसके अंदर आप सोलिशन बना लो उसका पानी के अंदर है और यहां से वोटर पास करो फ्रेस इधर से वोटर तो जो अच्छी होगी वोटर के साथ बूल करके निकल जाएगी और हेवी होगी वो इसमें बस लाएगी जैए जैसे किस के लिए आता ही है अगर यहांपे बात करता है कौन से चानल फ्रांगनित की और अब आपके पास गे और हैं है जिसमें एक तो इंपयर्टी और silent में तो अगर इन दौनों में से एक magnetic property रखता हूँ दोनों नहीं दोनों में से एक या तो metal magnetic property रखता हूँ आपका या फिर impurity magnetic property रखता हूँ तो इसमें क्या किया जाता है मैगनेट के बने वे दो पोल होते हैं इन पर एक ribbon होता है अब आप यहां से क्या करोगे और गिराओगे तो यह जाएगा अब मेगनेट से जो attract हो रहा है जिसमें magnetic property है वो तो यहां एक खांद रहे है और जो मेगनेट से attract नहीं हो रहा है जिसमें magnetic property नहीं है वो बाहर जाए जनरली अपन क्या करते हैं hematite तो इसमें iron है ठीक है? तो अपने उनके लिए gravity suppression लिख देते हैं लेकिन एक चीज़ का द्यान रखना उनके अंदर impurity भी magnetic property होती है तो hematite और इनके लिए आपका navigation method काम में आता है ठीक है? जैसे case city right की बात कर लोगी हाँ है SNO, उसके लिए एक काम में ले सकते हैं क्योंकि SNO आपका कैसा है, magnetic property नहीं रखता है लेकिन इसमें जो impurity होती, wall formality वो magnetic nature रखता है तो वो तो यहाँ गिर जाएगी और case city right आपका इदर चला जाएगा SNO तो इंपिरिटी गेंग है और गेंग हमें सब बूरे लोगों की होता है अच्छे लोगों का तो group होता है अच्छे लोगों का तो गृूप होता है क्याना है मुतला इसमें एक magnetic property difference है और थर्ड वाला है वो chemical leaching method वो दिरी दिर आगे बात करेंगे अपर क्यों सब नेक्स अले सब तो अपड़ा जैसे की सबने बता है वेटिंग प्रोवर्टी यहां पर अच्छा मेरे जैम में ही आगया है देखें सब जींक प्लेंट जो पुछ रहा है अपको extraction of zinc from zinc blend is achieved by सब्सक्राइब करेंगे या फिर रोस्टिंग फॉलोड बैर रेडक्शन तो अपन सर इसको तो सिधा ही काड़ सकते हैं क्योंकि सेल्प्रेडक्शन तो उनके लिए काम में लिया जाता है जिनकी srp 0.79 से ज्यादा हो जाती है वह ही सेल्प्रेडक्शन दे पाते हैं क्योंकि उनके ओक्साइड इस्टेवल नहीं होते हैं वह अटो डिंकम्पोज होना सुरोजर में तो यहां तो सबसे पहले आपको तो इसकी आपने कर देंगे रोस्टिंग तो यह बन गया साथ में एसो बन गई अब आपको जिंक चाहिए तो आप एक आंगरो इसका कार्बन से रिडेक्शन कर दो यह बच्चेवें उनके लिए तो यह रोस्टिंग करने है और कर दो करना करना है तो कई मारत्य क्या करते हैं कि सर ने कहा था कि अगर आप इससे कार्वन से रिडेक्शन करोगे तो अलुमिनियुम कार्वाइड करोगे है, मतलब कि सब के लिए कार्वन ने अच्छा रिडिजन लेजेंट नहीं है तो इसमें आंसर से रिडाइगा नेक्स है प्रोसेश रिपरेजेंट है कोन सा प्रकरम पसतिता है एक एक एक्वेसंद दिये और आपको यहां पर आइडेटीपाइगाद है कोन सा प्रोसेश है पहला टेम्पřेशर तो होगा लो और यह हाई होगा और उसमीं के ऐ Lawn-Nuræk Melhores तो यह चर्चोनिय तान के लिए ऑपके लिए जरकॉनिय legends और बोरोल केलिए और एक है इन के ली होता है इनके लिए एप्लिकेबल होता है एसे क्या होते हैं कि जो भी इम्पूर्टियोती होती है अपने को अपने को पिर अपने बॉलेटर कहीं पजिना ने नुचु भिर इंट करें इन ओ हुआ फीर आइणी की वेपर रिलीज हो जाई कुई तो इस तरह से अपन ये वो नर्कल मेथडिसम ही यूज कर लेगे तो इसका अपना आंसर वो नर्कल इसका मतलब सर यह कहना चारहे है कि आप जो मेटल है और इम्पुरिटी है दोनों ही नोन वोलेटाइल होते हैं तो यह से मालूँ आपकी यह मेटल हो गई और यह इम्पुरिटी हो एक साथ पर देंट है और दोनों की दोनों कैसी है नोन वोलेटाइल और यह भी आपकी कैसी है नोन वोलेटाइल है तो इसमें क्या क्या जाता है बाहर से एक ऐसा कंपाउंड मिला दिया जाता है जो इन दोनों में से एक के साथ बांडिंग कर और बना गया एम- एक्स तो इस ही को तो अब जैसे आपने लो टेमप्रिचर दी आ तो लो टेमप्रिचर देती है इससे अटेंच हो गया और यह वेपर फर में अलगा गया अब यह इंपिरिटी यहीं पे रुप गई अब ये अलग आ गया compound क्योंकि ये कैसा है वोलेटाइल है अब इसको high temperature देदो जो वेपर थी उसको अपने क्या कर लिया अब उसको अपने high temperature दिया और जिसे ये high temperature दोगे इनका bond फिर से टूर जाएगा तो आपको पता है ये तो खुद वोलेटाइल था ही तो वार्न आर्केल मेथड जो सर ने बता दिया है ताइटेंगियम जर्कोणियम और एच एफ के लिए काम आती है और एक आपका मंड प्रोसेस होता है जो निकल के प्यूरिफिकेसर के लिए काम गया क्यों सकता है उस पर भी अपने सवाल दिया है आगे बाद आपको प्यूरिफिकेशन मेथड है ना वो रिफाइनिंग आपको यह मेटल बनने वाली हो वह एकना प्यूर कंडिशन में मिलेगी बाद यह करा तो यह पहला बेर प्रोसेज देरका है तो बेर प्रोसेज यह क्या हुए आपका केमिकल और लेचिंग मेथा यह तो यह जैनरली इसमें चार प्रोसेज घंड होती है एक होती है और ऑडर टो यह गतिक आपकर्णरम के लिए जिसके अंदर आपका पहले NACN या केसिन से रियक्शन करवाई जाती है और फिर आगे जिंक के टुकड़े इसमें टाल दिये जाती है और यह जो बेर हॉल सर्पेक होती है वो एलुमीनियम के लिए काम में ली जाते हैं अब बोकसाइट भी दो परकार का होता है एक तो रेड इसमें हाइसा आएट कि अंगे ना धिनूह इसमें प्लॉजनते हैं घडियो सर्पेक में जिसमें वाइट वोकसाइट को कारबन और से नाइत्रोजन साथ ही- आप सभी क्यों है अगर वाथ करें तो अगर आयरेन की यह काम में ले लो और नहीं तो आप ताम की है तो हॉल्स काम में ले लो एकना आपकी को बात को पड़ता है सारी चीजें या डिसकरशन नहीं हो शोलिबल कोंप्लेक्स बढेगा सूडे पैल मिन न बनता है दो आपका छोदा सु तेथर के लिए तो आपका यलूमीना बन जाता है और वैसे ही यहाँ पर है लुडियूमीनियम नाहिद्रेड बनने वाला है प्रिश करोगे अलुमीनियू हाइड्रोकसाइट बनेगा फिर टेंप्रेजर जिसे दोगे आपका लाश्त में अलुमीना बन जाएगा तीनों से अलुमीना आने वाला फिर उसका होल हेडार्ट प्रोसेस कामें लिया जाता है जो इलेक्ट्रोलाइटिक के रिडक्सन में तो यह हो गया कंसंट्रेशन ट्रॉप और यहीं अपने को फूच्छा था वान और के लपन डिसकर्स कर चुके यहां पर तो अल्ट्राप्य और में ली जाती है जब आपका कोई मेटल हो और उसमें उसी के ऑक्साइट की जैसे कोपर में कोपर के ऑक्साइट की लैड में लैड पिर हरी लकडी के जो गट्टे होते हैं उसमें गुमाएंगे अब आप हो गए हो गुमाने से क्या होगा तो हरी लकडी है तो हाइड्रोकार्बन है उसके पास मेटल ओक्साइड है उक्षीजन है तो वहां कंबसन हो जाएगा CO2 और आपका मेटल मिल जाएगा ऐसे ही आपक का कप्लेशन के लिए जो कंटेनर का में लिया जाता है वो आपका बारिक फॉर्स होते हैं जहां से होटे और पास की जाते हैं इसका मतलब जो मेंटल और इमप्वरिटी है उन में से जो इमप्यूरिटी होते हो ज्यादा बाइंडिंग निचर रखती है ऑक्षीजन के साथ जैसे मालो आपके एजी में लेड़ की इंप्यूरिटी है तो कप्लेशन काप मिलो कप्लेशन का मतलब बॉन एस के कंटेनर में इसको डाल दो होटेर पास करो तो यह आपका पी बी ओ और पी बी ओ टू बनाएगा तो यह वेपर फर्म में निकल जाएगा और बॉन एसका इसलिए लिए आजाता है कुछ को यह अजोब भी कर लेगा यह जो कंटेनर बढ़ा है बॉन का इसमें को प्रोपर्टी होती है तो यह इस इंप्यूरिटी को यहाँ आप जोब कर लेगा नाम भी क्यूपलेशन है ना, यह क्यूपल सेंप में होता है इसलिए नाम क्यूपलेशन दिखा लेगा तो यह आपका रिफाइनिंग मेंटड है तो फस्त आंज़ोर यहाँ नेक्स सलेशीट जाएगा हाँ सर्क यह आपने वह अलुमीनियम के लिए तो फोर्ट दरिमोलो एटू अच्छा यह कहना जा रहा है कि ए एन्टू-o3 यह ऐल के लिए तो इसके लिए तो होल हेरांट अज़ोर फिर यह तो यह और फिर उसके बाद में अपनी प्रोसुपलिण के काम आज़ाए तो फिर उसके बाद में बात करें तो इसके लिए तो एलुमीनियम रेडिजिंग एजेंट लेकर के फिर किया जो तो अपना आश्रा आगा सब्सक्राइब वही चीज एस्टिक प्लक्स मैंने यह कहाता कि एस्टिक प्लक्स बेसिक इंप्यूरिटिक को अगर यह ले लूँ यह एस्टिक है यह आपका M às आगए नहीं हो सकता क्योंकि M फितरीक तो पहला यह नहीं हो गया और सब्सक्राइब और सुर्तिक क्योंचे एकट इड्यूरिट्च आगा का सब्सक्राइब तो थर्ड आनफर हो एगा नेक्स से लिश्ट देखे सार ग्रेविटीश अपरेशन मेफड अब यह सारी चीज़ आतुके डेंसिटी नेक्स से लिश्ट नेक्स हाँ इन अपके पास लेट आपके पास लेट के विजुत प्रिप्रिट में यह जो अपने को मिलते ना देखो अब अपने को यह महेंगी मेटल मिलते ही देखे लाँ तो यह जो आपके पास अनोड मद होता है उसके नीची इंप्यूर्टी मिलती आपको इसमेलगा ओन एनोड इलेक्ट्रोलेट्रिक सोलुईशन इनोड मद विलकुल आप याद रहो विलकुल इसका बना दी आपने यहां प्योर और और इसी का जैसे महालो copper का purification करना है तो copper की इंप्यूर जो रोड है वो है और यहां pure copper और यह बन जाएगा cathode और एक चीज और है जो metal लेके चल रहे हो pure metal क्योंकि मैं copper की बात नहीं कर रहा है सब की साथ में बात कर रहा है अब जैसे metal का purification करना है उसी का electrolytic solution होना चाहिए जैसे copper तो copper sulfate होना चाहिए led का ey तो led sulfate होना जाहिए मतलब जेसका purification करना है ना उसी का solt होना चाहिए तो यहां जागा İyi actualTION यह electrolyte रहये की अब जैसे है है current supply करोगे बैटरी से connection दढ़े हैं तो होगा क्या यहां से यह metal यहां आएगी और इस पर reduce हो करके pure form में इस पर इक्टी होती जाएगी तो यह दिरे-दिरे बारिक हो जाएगा और यह दिरे-दिरे मोटा हो और इसमें जो impurities है जो less reactive metals जान रही है और less reactive अब आप कोगे कि यह सोना चांदी तो यही वेश्ट जा रहा है तो इसकी concentration बहुत कम होती है और अगर आप इससे gold बनाने के कोशिश करोगे ना तो खर्चा तो हो जाएगा ज्यादा ठीक है और जब selling पर जाओगे तो जितना आपने लगाए ना उतना profit कमाई नहीं पाऊगे समद्के इसलिए यह यहां पर सिर्फ impurity के फोरम में है impurity ही रहेगी है आप यहां से gold extract यहां से नहीं कर सकते है क्यों सब्सक्राइब तो यहां पर इन नोड़ मंड़ में मिल जाएगा थर्ड है नेक्स से लिए आप यह नेकल आपको बता निकल में निकल नोन वोलेटाइल है तो यह इंप्यूर है अब जैसे अपने पहले आप यह पर तो इसकी रेक्शन करवा दी जाती है कि से सब्सक्राइब तो इंप्यूर्टी तो वही रह गए थी तो यह प्योर अभी थोड़ देर पहले संजाए थी इंप्रोसेट वह वह पर प्याइब सब्सक्राइब तो अपना आजाएगा थर्मले डीकंपोजिशन सेकेंड अंसर क्योंकि थर्मल डीकंपोजिशन से अब भी बताया था क्योंकि इसमें सिल्वर में लेडगी ऑक्सिशन के ट्वार्ड्स एपिनिटी ज्यादा होते हैं तो अपना थर्मल और के लापको शर्ने बताये था सेमें इंडेक्टर्स के लिए का में तैनियम जर्कोनियम राप से उनके लिए वो जोन रिफाइनिंग हो गया लिक्वेशन में थर्ड़ है चलो इसकी एक होता है जिनका मेल्टिग पोइंट कम होता है, एक यहां से क्या होगा कि जैसे इसको हीट दोगे तो यह प्यर फवर्मल लिक्यूड आकर के यां एक्षी क्यों सब्सक्राइबिए, तो इसमें तो कप्लिशन होता है, मैं थाड़ाइचाद पन इसकर लिए के पहले मिना कोपर गलांस है पहले उसका अपने रोस्टिंग किया फिर एस मेल्टिंग करो तो एस मेल्टिंग के तो फाइनल प्रोंडेक्ट होते हैं वो अब यह पूरा प्रोसेस हो जाएगा अपने इसको साइड में रख देर देर ठंडा होगा लेकिन जो बन गई है वो निकले तो जैसे जिसे ठंडा होगा तो गैस निकलती है तो यहां से उपर एक फॉलेट है उसकी सर्पेस ब्लिश्टर फॉर्मिश्टर फॉर्मिश्टर अब यहीं लिगाए नेक्सलेस हो हो ऑप्रोसेस यह अपना बात कर चुके है इनके साथ में अलूइन के लिए नियुक्ता है एलूमिनियम का रिडेक्सिं करना होता है यह जोए फिर उसका अलूमिनियम से इलेक्ट्रो रिफाइनिग में तरसे प्योर आदे बिया तो इस द इसको यू भी लिख सकते हैं, Na3AlF6, यह कराएगा, शाथ पर फ्लोरो इस बार मिलाएगा, इनका रोल क्या होता है, एलुमिना का, जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, काफी आई होता है, लग बग 2,800 के आसपास, तो ऐसे में क्या करेगा, जब यह मिलाएगे, तो उसका जो म आई temperature continuously बनाए रखना possible नहीं है, मेंटेन करना उसको मुस्किल है, तो उसका मेंटिंग पॉइंट कम कर लेंगे, दूसरी चीज, इसका फायदा क्या है, कंडेक्टेंस भी बढ़ा देगा, यह आईन प्रोइट करोएगा, जिससे कंडेक्टेंस इसकी बढ़ जाएगी, तो कुर्शन आया है, तो यही आगया, इन परजेंस ओप क्राइवलाइट विच फोर्म ए मैंट विद लोर मैंटिंग तेंपर, तो अपना आंसर हो देगा, किसमें, नेक्स है ने, अब यह आपको करेंट मैस करना है, यह आपको नाम याद हूं थे, कोमन फॉर्मुले याद तिन का फॉर्मुला कैसे ट्राइट इनका होता है? बिल्गुल कैसी ट्राइट आपको पता होतो, अब भी बताया था, इसके साथ ओल फॉर्माइट की इंप्यूरिटी होती है, और इसके लिए ग्रेविटी सेफिरेशन काम दे लिए, मैगनेटिक सेफिरेशन जोरी, मैगन यह दो तो मेंज हो गए बाकी यह तो आइरन का है ना की कोपर का और यह कोपर का है ना की जिन यह और भी दोनों मेंज हो रहे हैं इसलिए आंसवर अपना थाइफ अटर आटर यहां जो अर्ज़िघ इसल में भी आपको देशिडय संट क्रण बंगाने में अपने बात कि यह रहा है कि जो डेंग इसको का दो ने न फॉट है एक प्रकार की कंसंट्रेक और्श और रहे हैं ऐख सफ्वेट है आपका अरज़्ट एक प्रकार की तो यहाँ पर क्या होगा इसकी NaCN के साथ reaction करवा देगे तो देखो क्या होगा AgCN2 Na2S बन देगा अब आप एक चीज़ देखो यह क्या होता है वापस reaction reverse हो जाएगे क्लियर यह वापस से इसके साथ reaction करके reverse कर देगा तो ऐसे में क्या किया जाएगा इसको आगे Oxidize कर देगे इसलिए यहाँ पर Oxidation कर सके इसका तो Oxidizing Agent के तोर पर किसको काम में लेते है तो यह इसको Na2SO4 में बदल देगा जिससे reaction reverse ना हो क्लियर फिर उसके बाद में जिंक मिलाएंगे तो यह देगो यहाँ प्लस वन में है जैसे जिंक मिलाएंगे जिंक इसको replace कर देगा तो यहाँ बन जाएगा तो अपना answer कौन सा हो जाएगा सर सेकेंड बिल्कुल नेक्स कर सेड़ेंगे तो और अलुमिन काम में लिया जाएगा अब यह लिचिंग प्रोसेस कुछ है यह अपने पूरी बात है कर चुके है अब आप को गया कि सर्देट वैसे किसन इंक्लूट कर लिए सित्यांसों पता रहे तो हम जब इसे किसन इंक्लूट किये दे तो हमें पता था ने पहले पर दो डिटेल भी लिए है तो हमने क्या क आने वाले हैं इसलिए हमने थेयोरी पहले बाइंड अप की है ताकि आपको पता था लेंगी थेयोरी ब्रिपोड एक बाद में क्यूसन आसानी से कैसे हो रहा है बाकि एंटायर चेप्टरी इसमें आ रहा है कोई सुटा नहीं है जिए लिचिंग मेथेड केमिकल सेप्रेश अगर इसलिए तो आपने अलग लिया है यह काम तो कर लिया लेकिन अगर वह स्टेबल होगा तो टूटेगा नहीं तो मेटल पे और कैसे आई क्यों तो इसलिए वो कैसा होना थी है वो लेटाइल अनिस्टेबल सेक्ट नेक्स लेश्रेश्रेश्र करते हो तो इसलिका गलते हों किसको होता है किसको क्या करते हो केलशियम कार्फोनेट आंपका हाई टेमप्रेजर वहाँ होता है केलशियम और श्यूट में तूब ये बेसिक नेचसरका होता है और यह आपकी इंपीरटि याँस में दोनों आपस में मिलकर स्ल-ैक बना लेंगे एक मेरिजब स्बивать किया और रभाइन मुन्ठ्ट करं heck कि अनिस्ताफन का धारण कोर साय जैंक के तो आक movies हा जा ग रिप एक कार दौा ही के चाच ऐसान का फिस इसमें पहले जिग dispuisों और इसमें पहले सान अंत्र यह को एठा को किया रेक्क्त है नहीं सकता यहाइ नहीं सकता प्रोसेस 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 तो इसमें तो बिलकुर एक सब्सक्राइब तो यहां पर भी रिडेक्शन ही होता है सब्सक्राइब तो यहां पर अपने को रिडेक्शन की दुरहते हैं नहीं होती है क्योंकि एजी में लेड़ की इंप्यूरिटी है अब अठाने के लिए इसके रिडेक्शन नहीं अपन दो ऑक्षिडेसर में ले रहें क्योंकि अपने इस पर इसके बाइंडिंग नेचर ज्यादा होती है पीडी और पीडी और बन जाएगा जिसको बोनेस का जो कंटेनर होता नेक्सेट इसके लिए तो होगी रेवस्टिंग फिर रेवस्टिंग से ओक्षाइड बन गया तो उसका रिडेक्शन करना है तो आजा ही है रिडेक्शन तब आपकी अब इंसमेटल तो सीधा उसका उसका आपको अपको ने आपको तब इस तब न सकते हैं तो कि दूसरे हैं अपको I सही है लेकिन यह आपका उसमें यहां पर इस पर में आता है लेकिन उसके लिए अपने को लाश्ट में प्योर मेटल लिए तो इलेक्रों रिफाइनिंग करनी पड़ती है तो आपना आंसोर कॉन सा देगा आश्क यहां नगा फॉर्ट प्रोसेस यूज फोर कंसंट्रेशन ओप और इन इस फ्लोट्रेशन प्रोसेस इस जनरली यूज फोर कंसंट्रेशन ओप शुल्पाइट और आपको चेप्टर पढ़ा है यह कहारा है कि लिए जनरली फ्रोट काम में लेते हैं अगला गॉल रहे हैं लेकिन कई बार अपन क्या करते हैं इनमें आने सिर्म मिलादेते और अपको पता है एक पर कार इनिवेटर टायप का होता है वह पर रोग देता है यह रहा है यह दोगो डिप्रिशेंट होता है मतलब कि आप इसको बाद में पढ़ेगे तो अपना मेटर दोनों की ही ओईल में भीगने की नेचर है तो सेम नेचर होगी और दोनों ही फ्रोथ बनाने लगती है तो ऐसे में अलग कैसे करें तो बाहर से या तो आप एक्टिवे कि लोग देंगे तो समझ में आगे चीज है फिर यह जह रहा है तो देखो दोनों की ही यहां पर फ्रोट बनाने की नेचर है तो ऐसे में अगर आप इसमें एने सीयन मिलाओगे तो एने से इसके साथ मोटर सॉलिबल कॉंप्लेक्स बना देता है आपको बताया था तो अब यह वाटर सॉलिबल बन गया है इसका मितलब में यह फ्रोट नहीं बनाएगा तो आगे क्या करें वोट इस दे प्रोसेश ओप एडिशन ओप एने से इंड दूरिंग दी प्रोसेस और यह तो पूछ रहा है तो यहां भी आ गया देखो एस सॉलिब कॉंप्लेक्स इस फॉर्म रियक्शन बिट्विन अने से इंड जिंग वाइल पीपीएस फॉर्म फॉर्ट समझ में आगे होगा आप तो अगर लेंगवेज बढ़ी हो ना तो क्यूशन पढ़ने के साथ साथ ही उसको आप इंप्लिमेंट करते चलो उसको आप लिगते चलो को सेपरेट करने का मतलब कि दोनों फॉर्ट बना रहे हो तो आपको इसके लिए अपने डिप्रिसेंट काम में ले लिया और वालो यह यह कंतार अपने को इसको अलग करना था तो एक्टिवेटर मिला देते जैसे को कोफर सलबेट है तो वो क्या करता इसकी CMC कम गर देता अब यह बनाता बनाता हो भी लेकिन वह बनाना शुरू करेगा उससे पहले यह बना चुका हो पटिकूल कंसेंटेशन सींसी क्रिटिकल कंसेंटेशन और एक क्राफ्ट टेंपरेचर अपन पर्टिकूल यूस करते लिए कंडिशन आप पढ़ने बिल्कुल सर्पेस के मेंश कुछ भी हो जाए कोस्वेट ये result यह मिनरल भॉकसाइट यह आपका मिनरल इस पीके अब ऑपर स्रोयल से आलोमिनुरमीनियुम लेड़ा चाथे हैं और यह बोकसाइट सेुलियुमिनियुम लेड़ा दा खेंग ऑर जोता और अपकर काफ़ी जीशन गाना निंशना पर्टि प्रोसेस आसान भी हो और सस्ती भी हो तो प्रोफिट होगा और बोगसाइड से आप इजी गोईगा आपका और भी है मतलब कि और वह मिनरल होता है जिसमें पर्टिकुलर किसी मेटल की क्वांटिटी ज्यादा होती है और उसको एकोनोमिकली और कण्यूंग लिए आसानी से ए तो यह तो पहला तो फिर यह अपने संब बात कर चुकिए कि स्लेग इज प्रोड़क्टिव फ्रॉंग डूरेंगे एक्स्ट्रेक्शन और मेटल मतलब इंपिर्टी की बात कर रहा है एंड कॉमिनेशन ओफ्लक्स यह रहा है साथ में इंपिर्टी और फ्लक्स से मिलकर के आ को पता है मतलो लोन चैप के आयन सोर्स और तो यह आपका फॉट्स हो गया है क्योंकि यह दैए क्वार्स फॉल्स प्रॉंगे श्री फॉट्शन और आंसर जों कि इनके साथ थोड़ी बात कर लेते हैं में पना तुशन रिफेंटी में उतना और तो छों निर्दिस जो इंप्यॉर मेटल होती में लिए सेमिकंडॉक्टर के लिए काम है तो इंप्यॉर मेटल की रोड लेती है और यह मेटड उन के लिए काम में लेती है एक प्रिंसिपल होता है इसका भी कि जो impurity है वह solid की बजाएद लिक्विड के अंदर ज्यादा सोल्यूबल है। तो मेटल की अपने एक रोड बनाती है। अब इसको कीशी भी एक वेक्यूम जनरेट करके उसमें इनर्ट गैस बढ़ती है। अब क्या करें कि इसके सारव अपने मुवेबल इठर रखेंगे। अब इठर है तो यह मैंटल क्या होगी मैंट होना शुरू होगी। और जिदर जिदर टेम्परिटर जाएगा वहां लिक्विडी स्टेट रहेगी अपने का कि इंप्यूर्टी लिक्विड में जाना सोली ब जाना से एड कि तो यह बीच वाला तो होता है ओ इंप्यूर्टि ओड़ हो और देरे घर लास्ट में फाइनली प्यूर्ट ही आठ जाएगी अब आपको होगे कुछ मेटल भी तो उतर जाएगी बिल्कुल जाएगी लेकिन यहां तो प्यूर्ट फॉर्म में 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 इस तो इसलिए इसको अल्ट्रा पिर मेटल प्रसें या फे प्योर मेटल आपको मिलेगी, तो मेलिये से्मिकंडक्टर के लिए आके यह काम में आती है क्लियर इसको जोन रिफानिक कायाई इसलिए या तीन अलग अलग जोन बन चुके है कोपर ग्लांस क्या होता है सी यूटू एस अब यह कह रहा है तो सी यूटू बन जाएगा सी यूटू एस भी आपको पता है पार्सेल रोस्टिंग प्रोडेक्ट याद हो ने चाहिए यह बन चुका है अब इसको आगे आपको क्या करना है प्यों पूचा है अब यह कह रहा है तो इसमें उट्रीडक्सन सुरू हो जाता है लेकिन अपरेशन के लिए अपने को टेम्परेशर है देना परता है तो यहां से क्या बन जाएगा तो यहां पर देखें गलत है इसके साथ सी यूटू एस भी बनता है फिर आगे सी यूटू और हीट करना है तो अपने यहां पी रिएक्शन होजाए यह पूछा है यह क्या है यह प्रोसेस तो अटो रिएक्शन हो चुग है अगे तो यह प्रोसेस अबिए आपको तो यह करे रहा है इन क्या है ओली एंड ऑल्ली एंड टेंप्रेटर वाला सिंबल है तो अब आपके नियूट्रल स्कूरा आपका सी आपका थू होता है यह आपके न्यूट्रल फ्लक्स जिनका काम किया है कि मेल्टिंग पॉइंट को कम करना अची कंडेक्टेंस को बढ़ाना तो इन दी पॉइंग तो इन्न को सब्फ़रा सथ अपन ऑलिंगम डियाग्राम बतने कि लिए जब भी कोई मेटल ऑक्षिजन से रेक्षिन करके मेटल ऑक्षाइड यह अपना है तो आपको पता हिए गैस होता है यह सोलिड होता है इनके लिए कंबसन हो रहा है इसका मतलब है यह हीट यहां से निकलने वाली है एक्षाइड अब मेटल ऑक्षाइड फॉर्मेशन के लिए एलिगम डाइग्राम लिए जाते हैं वो लिए जाते हैं डेल्टा जी गिप्स प्री अनर्जी चैंजेज और टेंप्रेशन ग्राफ लोग से लिए इसके लिए एक से प्राइब अनर्जी चैंजेंगे डेल्टा जी ग्राफ जीनटा प्राफ एंडियर्टा थेंप्रेशन गया क्या त्राफ दो और आपका पॉजिटिव है तो ऎंट्रोपी भी मोजेट्यू गर अगर आपका ब्राफ ऑन्केस एर तो एंट्डेशन गेटिव जीरो गेटी देल्टा NG की है N product minus है N gases product के mole में से reactant के mole देखो यहां देख लो जासे यह solid है तो product के mole तो होगे G है और reactant में gas है तो यहां से delta NG की आगया minus हाय इसका मतलब आपके entropy भी minus होगी विसा इसी की लिए मैं लिश्क के लिए निक के लिएटा है तो delta G minus delta S और यह minus में आगे तो minus minus T delta S अब आदो देल्टा G को बताता है यह अगर देल्टा G को बता रहा है तो उपर की data आपको पता है positive में और नीचे की data negative अगर आपके जिए तो delta G अगर आपका जिसे की सन्ने बता है negative में आता है तो spontaneous process यहां से एंतरसेट माइनस में घरख यहां से सुनुद सब्सक्राइब उपर से और इंट्रिसेफ्ट नहीं होता है तो ग्राप में फॉइंट से सूँश होगी, मैं इसी प्लिस एमएक्स होगी होगी हाँ, तो अब यहाँ पर देखो टेम टैम्परिशन के साथ जाते हैं, स्लोप कैसा है, प्लस के के स्लोप उपर जाते हैं माइनस के स्लोप नीचे तो यह ग्राप आपका यूज है यह एक ऐलिगम डाइगराम हो गया और जिस रेक्शन का ग्राप होता है वो रेक्शन उसके उपर लिख दी जाता है कि लिए मेंटलोकसाइट के फॉर्मेशन के लिए लिए जाते हैं तो यह C प्लस O2 और यह बन गया आपका C हो तो आपको पता है यह कैस यह कैस और यह आपका तो इसका एलिगम डाइगराम वही कमबसन है तो डेल्टा जी माइनस डेल्टा है अब यह वन में से हाफ गया तो प्लस में आ गया यह इसका मतलब डेल्टा है एंट्रोफी माइनस ए रहे अब इसका ग्राफ कैसे आएगा डेल्टा जी और यह D इंट्रसेट माइनस में और ग्राफ की तरह जा रहे है माइनस यह कार्बन का ग्राफ हाग अगया सी प्लस हाफ और तू सी ओ अब ऐसे कार्बन मोनोकसाइड की बात कर लेते हैं अब अब तो यहां से देखा जाए यह भी गैस तो यहां पर डेल्टा हैंजी जो आने वाला है वो माइनस हाप आने होता है एंट्रोडक्त माइनस एंट्रोफी आपकी किस में आदाएगी ऑनदागी ग्राफ सेब्सट प्लस प्लस हैंट्रसेप्ट माइनसमें तो गराफ कि तरफ है किसका ग्राब है यह इसके उपर बना देंगे यह जी सी प्लस हाप और तू अब एक शीक देगो इधर टेंपरेचर बढ़ रहा है ना तो यह जो टेंपरेचर है कि यह होता है 983 जहां पर यह दूसरे को काट रहा है अब समझो इसमें जो नीचे की तरफ होता है जिसका ग्राब नीचे होता है वह उतना ज्यादा इस्टेबल होता है मतलब वह उतना ही अच्छा रिडिजिंग एजेंट का में है अब देखो यहां पर देखें जब टेंपरेचर 983 से नीचे है तो कार्बन मनोकसाइट का ग्राब नीचे इसका मतलब यह ज्यादा स्पोंट बिल्कुल नीचे कंबसन जोड नीचे रखा गया इसमें और नीचे का टेंपरेचर तो कार्बन वाला गराब नीचे आगया इसका मतलब यह ज्यादा इसका मतलब यह ज्यादा इसका मतलब यह ज्यादा अच्छा किसकी वज़े से एलिगम डाइग्राम यह ज्यादा तो पहला अपना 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 देखना है तो यह तो अपना सही होगी फिर अगला कह रहा है इन फ्रॉटेशन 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 डिप्रेशेट और एडेट टू इनहेंस दिफॉरमिसन और बिल्कुल यह नहीं करता है कम करता है तो यह आपका रॉंग स्टेट्वेंट हो गया रॉंग ही आइडेंटिफाई करना नीचे फिर भी देखने दें जिंक औक्स तो यहां पर कार्बन से करवा दो तो जैडेंट प्लस सी ओ और आगे वो सी ओ तो अगर दुवारा से सी ओ तो यह भी सई है और यह भी बताया था इससे बलोग टेंपरेटर कार्बन अनोग्साइड अशारी डिशी तो यह भी सई है तो यह थी अपने अब थीज अपने नियुक्तर को पड़ो उसके बाद में क्यूसन की प्रेक्टिस करो तो वह बैटर तरीगा रहेगा तो इसे से पुरा का पूरा है ना ना बेटलर जीजें याद करने वाले जादा रहती है ज्यादा तर आपका इनको एक फ्लोडर्ट बनाओ और इनको या लुमिनियम पॉपर पॉपर ये जाज़ा ब्लस्ट फंडेंज एक अप्वाते भटी जो है और उसके टेंपरेचर जोन चोन दे रहा है उसको डायग्राम को चलेता है कि इसमें फ्लक्स का कुशन आता है बिल्कुल आइसे डिक बेसिक फ्लक्स इंपिरिटी तो इस आपका जो वेडिकल में भी काफी कई वर आया हूं अब देखो नीट ने पेटरन चेंज किया है तो उसमें एलिगम डियाग्राम की कुछन दे सकता है वैसे नीट इसको नहीं लेता है अभी तक तो निया है रहा है तो अभी सिसेज आ रहा है तो अभी क्यों से इंक्लूट करने की पॉसिबिटी है तो अभी जैसे एंशाइटी में दिया है ता पढ़ लो पढ़ने में को दिक अधिने लेकिन काड़ा वेलो पॉस्चन चाहिए अमने अलब कावर करने की पूसर तो यह आपका अच्छा हुआ हू झाल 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